नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको तीन अलग अलग प्रिंट्स के मिक्स एंड मैच करके कुर्ता डिज़ाइन शेयर करने वाली हूँ। ये मैंने पैनल कुर्ती बनाई है और जिसमें ए लाइन शेप दिया है। पूरी डिटेल जानने के लिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। हमारा फैब्रिक कलेक्शन परचेज़ करने के लिए स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर व्हाट्सएप करें। अब कुर्ती का जो मेन फैब्रिक है उसको मैंने इस तरीके से चौड़ाई में फोल्ड किया है। ये कपड़ा मैंने ढाई मीटर लिया है। अब देखिए, इसमें से हम पहले कुर्ती की जो लंबाई है वो निकालेंगे। कुर्ती की लंबाई 46 है, उसमें हम 2 इंच फोल्डिंग का ऐड करेंगे तो 48 इंच लंबा यहाँ से कपड़ा अलग करना है। अब इसमें से हमें पहले बैक पैनल कट करना है। यहाँ हम साइज़ के हिसाब से बैक पैनल के लिए मार्किंग करेंगे। शोल्डर लाइन मैंने साढ़े सात इंच ली है, आधा इंच हमें ड्रॉप लेना है। उसके बाद आर्म होल लेंथ हमें फिर से साढ़े सात इंच पे मार्क करनी है। इस लाइन को इस तरीके से एक्सटेंड कर लें। यहाँ से हमें चेस्ट लाइन मेज़र करनी है। चेस्ट लाइन है थर्टी एट, उसका चौथा भाग करके सिलाई का ऐड करें। अब जहाँ तक हमने चेस्ट लाइन की मार्किंग की है वहाँ से इस तरीके से आर्म राउंड का शेप दे दें। अब शोल्डर लाइन से करीब चौदह इंच नीचे आएगी वेस्ट लाइन। यहाँ वेस्ट लाइन है थर्टी टू, उसका हम चौथा भाग करेंगे और इसमें भी सिलाई का ऐड करेंगे और इन दोनों मार्क्स को इस तरीके से मिलाएंगे। वेस्ट लाइन के बाद यहाँ से हमें ए लाइन कुर्ती का शेप देना है। जितना भी कपड़े का पन्ना है पूरे बिल्कुल एंड तक हम इस तरीके से ए शेप ए शेप में निशान लगाएंगे। अब गले की चौड़ाई के लिए हम पौने तीन इंच पे निशान लगाएंगे और जो आधा इंच हमने ड्रॉप लिया है उसको इस तरीके से शोल्डर स्लोप में मिला लें। गले की लंबाई हम डेढ़ इंच लेंगे। यहाँ से हमें गोल गले का शेप देना है। अब ये कुर्ता डिज़ाइन मैंने ए लाइन में बनाया है, तो यहाँ से घेरे में हमें करीब दो इंच पे यहाँ इस तरीके से निशान लगाएं। इसको हल्की सी गोलाई में इस तरीके से कटिंग करें। इससे कभी भी घेर वाली कुर्ती के कोने जो होते हैं वो लटकेंगे नहीं। देखिए, बैक पैनल मैंने कट कर लिया है। अब फ्रंट पैनल के लिए भी मैंने ये इस तरीके से कपड़ा फोल्ड कर लिया है। अब फ्रंट पैनल में पहले हमें इस तरीके से आधा इंच छोड़ देना है, क्योंकि हम यहाँ पर अलग-अलग पैनल्स कट करेंगे तो ये सिलाई के लिए मैंने एक्स्ट्रा रखा है। अब इस निशान के बाद हमें यहाँ पर बैक पैनल को इस तरीके से सेट करना है।
बैक पैनल को अच्छे से सेट करके ये सेम कुर्ती का निशान इस तरीके से फ्रंट पैनल पर भी लगा दें। फ्रंट पैनल पर इस तरीके से निशान लगाने के बाद अब जो हमें यहाँ पैटर्न बनाना है उसके लिए हम यहाँ पर निशान लगाएंगे। देखिए यहाँ से हमें पहले चार इंच पे निशान लगाना है, लंबाई में हमें चौदह इंच पे निशान लगाना है। यहाँ से अंदर की तरफ तीन इंच पे निशान लगाकर इस तरीके से योक का शेप दें। अब यहाँ वेस्ट लाइन के बाद हमें इस तरीके से फिर से ए शेप में निशान लगाना है। बिल्कुल एंड तक इस तरीके से इस निशान को एक्सटेंड कर लें। अब देखिए ये फ्रंट पैनल के लिए मैंने पैटर्न बनाया है। अब सेम हम इसकी पहले कटिंग करेंगे। इस तरीके से कटिंग करने के बाद अब देखिए जो बीच वाला पैनल है वहाँ पर भी हम इन दोनों को अलग-अलग करेंगे। नीचे वाले पैनल में मैंने सिलाई का एक्स्ट्रा रखकर और इस तरीके से कटिंग की है। अब जो ऊपर का योक है वो हमें इस प्रिंटेड कपड़े में से कट करना है। इसको करीब एक इंच लंबा रखें क्योंकि इसमें भी हमने सिलाई का एक्स्ट्रा रखा है। अब यहाँ पर मैंने तीन बाय छः इंच का वी नेक कट किया है। यहाँ पर हम वी नेक को स्टिच करेंगे। स्टिच करने के बाद अब इस तरीके से इस योक पर वी नेक को तैयार करें। अब जो तीसरा प्रिंटेड कपड़ा है उसकी मैंने इस तरीके से पट्टियां कट की है। उसको दोनों तरफ से फोल्ड करके और इस वी नेक पर इस तरीके से प्लैकेट बनाएं। यहाँ प्लैकेट के शेप में मैंने इसे दोनों तरफ से स्टिच किया है। अब जो बीच वाला पैनल है उसको इस योक के साथ यहाँ पर जोड़ दें। बीच वाले पैनल को इस तरीके से तैयार करने के बाद जो साइड के पैनल्स हैं वो हमें इसके साथ यहाँ पर जोड़ने हैं। दोनों पैनल्स जोड़ने के बाद अब जो बॉर्डर हमने इस तरीके से बनाई है इस पैनल के जॉइंट के ऊपर यहाँ पर हमें ये बॉर्डर लगाना है। दोनों तरफ हम इस तरीके से बॉर्डर लगा के और फ्रंट पैनल तैयार करेंगे। अब हम फ्रंट पैनल में फ्रंट आर्म राउंड की कटिंग करेंगे। इस तरीके से फोल्ड करके करीब एक इंच अंदर की तरफ फ्रंट कटिंग करें। फ्रंट पैनल तैयार होने के बाद अब हम बैक पैनल का जो नेक है वो स्टिच करेंगे। यहाँ सेम साइज की स्ट्रिप लगाकर बैक नेक तैयार करें। अब दोनों पैनल्स आमने सामने रखकर यहाँ शोल्डर लाइन से इन दोनों को जोड़ दें।
शोल्डर लाइन जोड़ने के बाद अब हम स्लीव्स तैयार करेंगे। स्लीव्स की कटिंग की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। स्लीव्स पर भी मैंने इस तरीके से चौड़ा बॉर्डर बनाया है। अब हमें कुर्ती पर स्लीव्स लगानी है। स्लीव्स लगाने के टाइम ये ध्यान रखें कि स्लीव्स की फ्रंट कटिंग और कुर्ती की फ्रंट कटिंग आमने सामने होनी चाहिए। स्लीव्स लगाने के बाद अब हम कुर्ती के साइड्स बंद करेंगे। जितना भी आपने सिलाई का रखा है उतना सिलाई में अंदर दबाएं और यहाँ स्लीव से लेके बिल्कुल एंड तक इन कुर्ती के दोनों साइड बंद कर लें। साइड्स बंद करने के बाद अब यहाँ घेरे में भी हम चौड़ा बॉर्डर लगाएंगे। देखिए दोनों प्रिंट्स को मिलाकर मैंने इस तरीके से चौड़ी पट्टी तैयार की है। पूरे घेरे में हमें यहाँ पर स्टिच करना है। अब इस बॉर्डर को यहाँ लगाने के लिए कुर्ती के उल्टे साइड में इस बॉर्डर को भी उल्टा रखकर यहाँ से सिलाई करें। फिर इसे घुमाकर हम आगे की तरफ मोड़ेंगे और बॉर्डर को तैयार करेंगे। फ्रेंड्स, आपको मेरा ये कुर्ता डिज़ाइन कैसा लगा लाइक शेयर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you watching for this video.